Hello everyone and welcome to Aglasan. आज हम बात करेंगे पंजाब स्कूल एजुकेशन बोड के नए डेट शीट के बारे में. अगर आप कल इंटरनेट पे थे या आप सोशल मीडिया पे आये थे, तो शायद आपके दोस्तों ने बताया होगा या आपको न्यूज में कहीं पे दिखा होगा कि नए डेट शीट आ गई है. इसको लेके अभी थोड़ी confusion चल रही है जो कि मैं आपके लिए भी clear कर दूँँगी. देखिए Punjab School Education Board का जो official website है, वो मैं आपके सामने दिखा रही हूँ, वो ये है, pseb.ac.in. इस website पे latest news का एक section चलता है, जिसमें कि वो जितने भी आपके exam को related notifications है, वो यहाँ पे निकालता है. यहाँ पे अगर आप view all पे क्लिक करेंगे, तो आपको sliding के जगे यहाँ पे जो latest notices है, वो दिख जाएंगे. 9 April को ऐसा हुआ था कि दिन और दुपहर के बीच के time में यहाँ पे तीन नए date sheets आये थे. एक class 5th का था, एक 10th का और एक 12th का. वो जो documents थे, वो मैं आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि उस time पे हमने उनको download करके रखे थे और आपको वो अगला सेंप पे मिल भी जाएंगे. उन notifications के according, class 5th के जो एक्जाम से वो 20 और 21 एपरल को होने हैं, उसी तरहे class 10th के जो एक्जाम से वो 20 एपरल को शुरू होके 5 माई तक चलने वाले हैं, और class 12th के जो पेपर है, वो भी 20 एपरल से शुरू होके 1 माई तक चलने वाले हैं. पर confusion यहाँ पर आई कि शाम पड़े ये तीनों notifications PACB के website से हटा दिये गए थे. Students में थोड़ी confusion generate हुए इसको लेके कि क्या ये notifications अभी भी valid है या नहीं. तो जहाँ तक हम कह सकते हैं, वो ये है कि पंजाब ने tentatively, यानि कि जहाँ तक हो सकता है, वो इन dates पे exam कराने की कोशिश करेंगे, जो कि 20 April के बाद से start होने वाले हैं. पर जब तक इंडिया में lockdown खतम नहीं हो जाता, तब तक कोई भी state अपने नए date sheets को नहीं notify कर सकती है, क्यूंकि ये सिर्व education department का नहीं, ये state के health department और central departments के भी decision होंगे कि lockdown और बाकी जो restrictions है वो कब तक चलेंगे. इसको लेके पंजाब केसरी ने भी कल एक news निकाली थी, जो ये confusion create हुआ है, PACB के website पे. हालाकि उन्होंने इस चीज़ पे काफी गौर फर्माया है कि Punjab School Education Board ने ये दूसरी बार ये गलती करी है कि बिना finalize करे notification डाल दिये है, अगर आप अगला सेम से जुड़े थे तो आपको पता होगा कि coronavirus के बाद उन्होंने पहले एक notice तो निकाला था, exam cancel होने का, फिर उन्हो बार नएने dates डालने से students में थोड़ी confusion generate हो रही है, जिसको लेके Punjab के इसरी नहीं है, काफी अच्छा एक news article भी डाला हुआ है, तो अगर आप Punjab Board के student है और आप वेट कर रहे है कि आपकी नए exam dates का भूंगे, तो आप अगला सेम से connected रही है, मैं आपको नीचे तीन link देने वाली हो, जिनमें की सारे आपको details मिल जाएंगे अपने अपने class के date sheets के, उसके अलावा pseb.ac.in ये official website है, इस पे भी notifications आते रहते हैं, पर जैसा कि आज हुआ कि थोड़ी देर के लिए notification आके चला गया, उसमें अगर आपको कोई भी confusion हो रही हो, आप अगला सेम पे आके तु करे आके अगला है झालाव पे अुआ हो, आपको ठाहला हैं, ये अगला सेमें वे